तो आज के हमारी इस ऑनलाइन क्लास में आज हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं एडवांस Excel में कस्टम फॉर्मेटिंग। जी हाँ, कस्टम फॉर्मेटिंग आज की हमारी एक टॉपिक है और कस्टम फॉर्मेटिंग में ही आज हम आपके साथ बातचीत करेंगे। चलो, हमने आपको कस्टम फॉर्मेटिंग से रिलेटेड वीडियो दिया था, सॉरी आर्टिकल दिया था। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की सेशन। मैं Computer स्क्रीन आपको दे रहा हूँ। जैसे कि हमने बताया था कल आपको, मैं एक बार थोड़ा सा रिवाइंड लेके जाता हूँ कि अगर आपको कोई data एंट्री आप कर रहे हैं और इस data एंट्री में अगर मान लीजिए आपके आपके पास चेक नंबर है, अगर आप चेक नंबर यहाँ लिखना चाहते हैं तो उसमें हमने बताया था आपको कि जीरो जीरो टैप नहीं करता है, तो उसके लिए हमने बोला था इसको टेक्स्ट कर दीजिए या सिंगल कोट लगा दीजिए, राइट, तो आपका जीरो टैप कर लेता है। और साथ में हमने आपको ये भी बताया था अगर किसी ने आपको जस्ट नंबर ही भेज दिया, जीरो नहीं लगाया, तो आप इस पे कस्टम फॉर्मेटिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। कस्टम फॉर्मेटिंग कस्टम फॉर्मेटिंग में जाएंगे और यहाँ हम देंगे कस्टम में one two three four five six, six time zero हम डाल देंगे तो यहाँ पे देखिए आपके सामने आ गया, आ गया सर। बट यहाँ पे क्वेश्चन आता है, इधर ठीक है, अब क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि इसमें प्रिंटिंग पर्पज से अगर मान लीजिए आपके पास बैंक स्टेटमेंट है और आपके पास आपका खुद का data है, तो बैंक स्टेटमेंट में आपको दिया गया है zero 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 one two three और आपके आपके पास जो रिकॉर्ड है, आपकी जो data एंट्री रिकॉर्ड है उसमें दिया हुआ है जीरो जीरो वन टू, यहाँ पे वन टू थ्री। तो एक्चुअली में zero zero one two three सिर्फ विजुअल है, है तो क्या दस वन टू थ्री। अगर इन दोनों का आपस में बराबर करना चाहोगे, मतलब कि इस कंडीशन वी लुकअप और बहुत सारे ऐसे मैचिंग फार्मूला से मैच करना चाहोगे तो वहां पे फॉल्स आएगा, मैच नहीं करेगा, क्योंकि ये है zero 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 one two three और ये है आपका zero zero only for one two three. तो कैसे करें, जैसे हमने कल बताया था कि वीबीए Programming की, सॉरी माफ कीजिएगा वीबीए की बात कर दी मैंने, तो बताया था आपको कि Excel की फॉर्मेटिंग में जस्ट आप जो है अपनी विजिबिलिटी को चेंज कर सकते हैं, ओरिजिनलिटी को नहीं। तो जो ओरिजिनल वैल्यू है वो चेंज नहीं होगी, ओरिजिनल वैल्यू चेंज होगी सिर्फ फॉर्मूला से। तो मुझे यहाँ पे टेक्स्ट फॉर्मूला अप्लाई करना होगा। टेक्स्ट इसको सिलेक्ट किया तो वही जो हमने कस्टम फॉर्मेटिंग में कोड डाले थे सेम कोड यहाँ डालेंगे, zero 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 and zero zero. Six time हमने जीरो डाला, एंटर प्रेस कर दिया। अब नीचे आइए, देखिए आ गया।
ठीक है सर। अब ये दोनों आपस में बराबर हो जाए। तो एक चीज यहाँ पे आपने एक चीज सीखा कि अगर आप कस्टम फॉर्मेटिंग इस्तेमाल करते हैं तो अगर आपको ओरिजिनल चाहिए तो कस्टम फॉर्मेटिंग की कोड को ही टेक्स्ट फॉर्मूला में डाल दीजिए तो आपको ओरिजिनल वैल्यू आ जाएगी। कल ऐसे मैंने आपको मोबाइल नंबर सिखाया था, मोबाइल नंबर में प्लस नाइन वन डालना, यहाँ पे प्लस नाइन वन, यहाँ पे double eight zero two five seven nine three double eight डालते हैं तो जीरो चेक नहीं करते क्योंकि प्लस से फॉर्मूला स्टार्ट हो जाता है इसलिए। तो हमने बताया था आपको कि आप जो है कस्टम में जाएं और यहाँ आप जो है हैश जीरो जीरो दे दीजिए, one two three four plus nine one लगाना मैंने, प्लस नाइन वन और one two three four five six seven eight nine ten, ten time आप जीरो डाल दीजिए। टेन टाइम जीरो डालने से क्या हो गया, अब इसमें मैं यहाँ पे एंटर प्रेस करूंगा तो आप देख रहे हैं double eight zero two five seven nine three double eight लग गया। बट इसमें एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम क्या है कि अगर मैं जस्ट डबल एट लगा के एंटर करता हूँ तो क्या हो गया, इसमें जीरो लगा दिया तो डिजिट मेंटेन कर दिया, तो इससे पता नहीं चलता कौन सा नंबर सही है कौन सा नंबर गलत है। तो कैसे पता चलेगा कौन सा नंबर सही है कौन सा नंबर गलत के लिए, तो अब मुझे प्लस नाइन वन भी लगाने हैं। यहाँ पे मैं हैश की जगह पे तो जीरो की जगह पे हैश कर दूंगा one two three four five six seven eight nine ten. अब यहाँ पे मैं अगर नंबर डालूंगा तो प्लस नाइन वन तो लगेगा बट उसके डिजिट मेंटेन नहीं करेगा। अब क्वेश्चन आता है कि जीरो हैश का फंडा क्या है, तो चलिए आप जीरो हैश का फंडा समझिए। मैंने यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड लिखा हुआ है, बट मुझे फिफ्टीन हंड्रेड ऐसे नहीं चाहिए, मुझे चाहिए एम आर पी फिफ्टीन हंड्रेड। अगर हमने मैनुअल टाइप कर दिया M R P fifteen hundred, इससे अगर कुछ एडिशन करना हुआ, मान लीजिए इससे सौ रुपये मुझे जोड़ने हैं डिलीवरी चार्जेस, तो सौ रुपये अगर ऐड करूंगा तो यहाँ पे एरर आएगा। क्यों? क्योंकि हमने नंबर के साथ टेक्स्ट को लिखा हुआ है, नंबर के साथ किसको लिखा हुआ है, टेक्स्ट को लिखा हुआ है, जिस कारण से टेक्स्ट हो गया और टेक्स्ट में किसी भी तरह की कैलकुलेशन नहीं होती है। सो, हमें ओरिजिनल तो रखना है फिफ्टीन हंड्रेड, बट विजुअल जो है हमारा वो होना चाहिए जो विजुअल है वो विजुअल होना चाहिए एम आर पी फिफ्टीन हंड्रेड। तो कैसे करें, तो हम यहाँ पे कस्टम चाहते हैं। हम देखिए किसी भी नंबर के आगे या पीछे अपना कोई भी करेक्टर, कोई भी वर्ड लगा सकते हैं। जैसे एम आर पी है तो एम आर पी हमारा टेक्स्ट है, तो कहीं भी हम टेक्स्ट अप्लाई करते हैं तो इन्वर्टेड कॉमा, यहाँ पे इन्वर्टेड कॉमा में मैंने एम आर पी को लिख दिया। अब इसके आगे मुझे जीरो हैश लगाना जरूरी है। अगर जीरो या फिर हैश दोनों में से कोई नहीं दिया तो क्या होगा कि यहाँ पे सिर्फ एम आर पी शो होगी, सॉरी यहाँ पे सिर्फ एम आर पी शो होगी। तो आप किसी भी नंबर के आगे या पीछे कोई प्रीफिक्स और सफिक्स विजुअल करना चाहते हैं तो आप कस्टम फॉर्मेटिंग में लिख सकते हैं, लेकिन उसके आगे या पीछे अगर आपने जीरो नहीं दिया या हैश नहीं दिया तो आपका नंबर विजुअल नहीं होगा। तो यहाँ पे अगर मैंने जीरो डाल दिया तो आपका विजुअल हो गया, अगर मैंने हैश डाल दिया तो विजुअल होगा। तो यहाँ पे ये समझ में आता है कि हमें जीरो या हैश डालना क्यों जरूरी है। दूसरा आता है कि दोनों में से कौन लेंगे। देखिए अगर सिंगल डालते हैं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर मैं डबल जीरो कर दिया तो फर्क पड़ेगा। अब यहाँ पे फाइव लिखूंगा तो यहाँ पे जीरो फाइव आएगा, फाइव लिखा तो जीरो फाइव आएगा, क्योंकि उसने दो जीरो था और दो डिजिट को मेंटेन किया। लेकिन अगर मैंने एक या एक से ज्यादा हैश कर दूं तो फिर वो डिजिट मेंटेन नहीं करेगा, जो डालूंगा सो आएगा। तो सुनील जी, सुरेंद्र जी, जीरो हैश का फंडा समझ में आया कस्टम फॉर्मेटिंग में?
Yes sir.
चलिए अब इसके कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि मुझे क्रेडिट कार्ड नंबर डालना है, तो क्रेडिट कार्ड नंबर क्या होता है, कुछ इस तरह से होता है कि फर्स्ट के फोर डिजिट, उसके बाद X X X, X X X और फिर लास्ट के फोर डिजिट होता है। तो मैं चाहता हूं कि मैं यहाँ पे एक्चुअली एट डिजिट डाल दूं, बीच में वो automatically a four time X x time X जो है वो लगा दो। तो क्या करेंगे, कस्टम में जाते हैं, one two three four, four time zero दे दिया और इन्वर्टेड कॉमा में एक्स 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 स्पेस दिया, फिर x x x and space दिया, उसके बाद वन टू थ्री फोर हो गया सर। इस तरह की चीजें कर सकते हैं। या मान लीजिए कि मैंने यहाँ पे पच्चीस रुपए और साठ पैसे दिया हुआ, हमने दिया हुआ पच्चीस रुपए और साठ पैसे। अब यहाँ पे मैंने क्या किया, एक तरीका लगाया इसमें कि जीरो हैश और यहाँ पे हमने दे दिया रुपीज।
फिर डॉट जीरो जीरो हमने दे दिया पैसे। अब देखिए twenty five rupees and sixty five, sixty point मैंने एट एट्टी फाइव कर दिया, आ गया। ओके, अब इसमें एक चीज देखिए कि हमने यहाँ पे जीरो हैश क्यों दिया, मैं यहाँ पे डबल जीरो भी दे सकता था, तो डबल जीरो मैंने दे दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फर्क कब पड़ेगा, जब हम डेसिमल से लिखेंगे तो जीरो जीरो रुपीज आ जाएगा, ये थोड़ा सा देखने में और लगता है। तो ठीक है सर, हम सिंगल डिजिट दे देते हैं, हमने सिंगल डिजिट दे दिया यहाँ पे आपका, तो ये अच्छे तरीके से हो रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। बट अगर मैंने फाइव रुपीज सिक्सटी फाइव दिया तो फाइव रुपीज आ रहा है, यहाँ पे जीरो फाइव नहीं आ रहा है, मुझे दो डिजिट मेंटेन करना है, जीरो फाइव शो करना है। तो उस केस में हमने यहाँ पे एक जीरो और एक हैश दे दिया। अगर मैं सिर्फ दो हैश दे देता तो क्या होता, यहाँ तो कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन जैसे पैसा हम डालते हैं तो यहाँ पे रुपीज सिक्सटी फाइव पैसे आ गया, ये गलत था, इसलिए हमने एक जीरो और एक हैश को दिया। तो जीरो हैश का फंडा आपको अब समझ में आ गया होगा, जैसे मुझे अनुमान है। क्या बोल रहे हैं सर, जीरो हैश का फंडा समझ में आ गया?
हाँ सर, क्लियर है।
डाउट तो नहीं ना इसमें,
Yes sir.
सब कुछ समझ में आ रहा है?
नहीं सर, कोई डाउट नहीं।
चलिए, तो जीरो, तो यही चीज मैंने आर्टिकल में भी आ, बताई थी। आर्टिकल को आपने स्टडी किया था? हेलो,
हाँ सर, किया।
चलिए, ये चीजें भी आर्टिकल में बताई गई थी। तो इस तरह से आप अपने हिसाब से जो आगे पीछे लगाना चाहे आप लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मुझे अमाउंट को थाउजेंड सेपरेटर में करना है तो हमने ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लिखा और यहाँ पे हमने कर दिया hash comma hash hash hash. अगर मैंने अमाउंट को थाउजेंड में करने के जगह पे मैंने अगर तीन जो हैश लगाया तो नहीं लगाया तो आपका अमाउंट इन थाउजेंड में हो जाएगा। तो इसे लगा दीजिए के, अब देखिए यहाँ पे देखिएगा ट्वेंटी फाइव के, देखिए ऑपरेट हो जाएगा, जो वन ऑपरेट होगा आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे। जैसे मैंने twenty five K plus one thousand लिख दिया तो ये ट्वेंटी सिक्स के आ गया, ठीक है सर। हेलो,
हाँ जी सर, ठीक है।
तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं।